हमारी personality हमारे attitude से जाहिर होती है। आपका attitude जैसा होगा उसी तरीके से आप व्यवहार करेंगे अपने आसपास के लोगों के साथ और अपनी सिचुएशन पर भी वैसे ही रिएक्ट करेंगे। तो आज मैं कुछ ऐसी बातें बताने वाली हूँ जो आपको अपनी personality में शामिल करनी चाहिए, जो आपके attitude को पॉजिटिव बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी और आपको ग्रो करने में, अपनी लाइफ में इम्प्रूवमेंट करने में यह काफ़ी ज़्यादा काम आ सकती है। सबसे पहले भाई अपनी लाइफ में ना इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन जो भी होती है या फिर इम्पोर्टेंस कॉन्वर्सेशन जो भी होती है, उसमें एंगेज करने में खुद को कभी पीछे मत रखो। कई बार जब एक ग्रुप बैठकर बात कर रहे होते हैं तो उसमें बहुत सारे लोग अपने आप को उनसे बाहर महसूस कर रहे होते हैं। उन्हें ऐसा लग रहा होता है कि मैं कुछ बोलूंगा तो ये जज करेंगे या फिर इनका रिएक्शन क्या होगा, जबकि आपको ये समझना चाहिए कि आपकी जो personality है या फिर आपकी जो डिस्कशन की हैबिट है वो यही से बिल्ड होगी। आपको लोगों से जज होने का डर है, ये चीज़ इम्प्रूवमेंट में एक बाधा डालती है। तो जब आपका ये डर खत्म होगा, यानी आपको ये फील ना हो कि लोग किस तरीके का व्यवहार करेंगे या फिर उनका रिएक्शन क्या होगा, बल्कि इसके ऑपोजिट आपको ये देखना चाहिए कि उनका जो भी रिएक्शन होगा उसके बावजूद आपको एक नई चीज़ जानने को मिलेगी, या फिर जब आप उनकी कॉन्वर्सेशन में हिस्सा लेंगे तो वो कहीं ना कहीं आपको जानेंगे। थोड़ा हंसी मजाक होगा, एक दूसरे के बारे में जानने को मिलेगा, तो फिर ऑटोमेटिकली धीरे धीरे आप वहां पर कंफर्टेबल फील करने लगेंगे और फिर आसपास के लोग भी आपके साथ कंफर्टेबल महसूस करेंगे, वो भी अपनापन समझ के आपके साथ रहेंगे और अपनी ज़्यादातर बातें आपके साथ भी शेयर किया करेंगे। और भाई बहुत ज़्यादा परफेक्शन की तरफ ध्यान ना देकर आपको पहले अपना काम भी कंप्लीट करना चाहिए। बहुत सारे लोग अपनी काफ़ी सारी चीज़ें इसलिए शुरू नहीं करते क्योंकि उनको लगता है कि जब वो परफेक्ट हो जाएंगे उसके बाद वह अपनी चीज़ें लोगों को शो करेंगे, जबकि भाई जाहिर सी बात है कि जब हम लोगों से फीडबैक लेते हैं, उसके बारे में जानते हैं, तो ही तो उसके अंदर कमी नजर आती है और वक्त के साथ साथ धीरे धीरे उस चीज़ को इम्प्रूव किया जा सकता है। लेकिन अगर आप वो चीज़ किसी को शो करोगे ही नहीं, अगर आप कोई काम शुरू करते ही नहीं हैं, तो फिर कैसे आपको ये अंदाज़ा लगेगा कि इसके अंदर कुछ चेंज किया जा सकता है या फिर कहाँ पर इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। यानी सबसे पहले तो आपको काम करना ज़रूरी है। परफेक्शन तो है वो आपकी धीरे धीरे आएगी, लेकिन पहले उस काम को करो तो सही, उस चीज़ को लोगों के सामने रखो तो सही। जैसे बहुत पहले एक मोबाइल कंपनी ने मोबाइल को लॉन्च किया तो पहले बहुत छोटी स्क्रीन होती थी, उसमें कॉल्स वगैरह की जा सकती थी, फिर थोड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ, उसके अंदर इंटरनेट आया, फिर और थोड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ, स्क्रीन बड़ी हुई, गेम्स वगैरह आने लगी, मूवीज दिखने लगे, यानी धीरे धीरे करके उस चीज में इम्प्रूवमेंट की गई।
आपको बहुत से एग्जाम्पल मिल जाएंगे जो आपको ये दिखाते हैं कि धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट को किया जाता है और इसके बाद जिन लोगों ने आपको हर्ट किया था या फिर जिनसे आपकी बात होनी बंद हो गई है, तो उनको बहुत ज़्यादा सोचते रहने से अच्छा है कि या तो आप उनको माफ़ कर दें या फिर इस तरह से इग्नोर करें कि आप उनको बहुत ज़्यादा सोचते ना रहे। ये चीज़ आपके मन को हल्का करने में मदद करती है। आपको फिर किसी चीज़ की टेंशन नहीं रहती। आप हर किसी में उन लोगों की बातें नहीं देख रहे होते हैं। आप फिर खुद को इंडिपेंडेंट फील करते हैं। आपको एक सुकून फील होता है जो कि ज़रूरी है। इसके बाद आपको अपना एक गोल सेट करना होता है, चाहे वो एक हफ्ते वाला हो, चाहे छह महीने का या एक साल का हो। आपको बस अपना एक गोल सेट करना है और उसके अकॉर्डिंग अपना रोज का दिन बिताना चाहिए। यानी आपको पता रहता है कि यार मुझे इस हफ्ते ये वाला काम कंप्लीट करना है, या फिर अगले छह महीने में मेरा ये काम होने वाला है, या फिर एग्जाम है, या इंटरव्यू क्लियर करना है, या जो भी आपको ठीक लगता है उस चीज का एक टारगेट बनाकर आपको अपने दिन को बिताना है, जिससे आपको मदद मिलेगी अपने आप को इम्प्रूव करने में। इसके बाद आपको अपने डर को फेस करना चाहिए। जैसे मैंने बताया कि ग्रुप में बैठे हुए लोग हैं, उसमें आप अपनी बातें रख ही नहीं पा रहे, उनके साथ एंगेज हो ही नहीं पा रहे, तो फिर यहाँ से आपकी दोस्ती भी नहीं बनती और आप कंफर्टेबल भी फील नहीं करते। और ये सिर्फ इस ग्रुप के साथ नहीं है, फिर अब आप बाकी लोगों से भी मिलते हैं तो वहाँ पर भी कंफर्टेबल महसूस नहीं करते। तो आपको कहीं ना कहीं अपने डर को फेस तो करना चाहिए, जिससे आपको एक मदद मिलेगी अपने आप को इम्प्रूव करने में। आपको ये पता चल जाएगा कि मेरे को अगर अपनी बातें रखनी है तो मैं हंसी मजाक में भी किस तरह से रख सकता हूँ। अगर लोग आपको हल्के में ले रहे हैं, यानी आपको इग्नोर किया जा रहा है, आपको उस तरह से नहीं सुना जा रहा जिस तरह से आप चाहते हैं, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि यार मेरे को किस तरीके की कॉन्वर्सेशन करनी है, मतलब मुझे कहानियां बताकर अपनी बातें कहनी है, या फिर कम से कम शब्दों में अपनी बात को कंप्लीट करना है, या फिर जो दूसरों की बातें हैं उनको सुनकर भी आपको पता चल जाता है कि अच्छा, इस तरीके की बातें भी की जा सकती है, इस तरीके से अपनी बातों को रखा जाता है। और ये कैसे हुआ? क्योंकि हमने लोगों को सुना और अपनी बातें भी रखी, और जब आप उनके साथ कंफर्टेबल हो गए तो अपनी बातें अपने दिल से उनके साथ शेयर की, तो शुरू में वो जो एकदम जज करने वाला माहौल था वो कहीं ना कहीं बदलने लगता है। फिर लोगों को समझ में आने लगता है कि आप इंटरेस्टिंग पर्सन हैं, आपको बात करनी आती है, बस आप कंफर्टेबल होने का वेट कर रहे थे। और आपको भी पता चलता है कि आप इंट्रोवर्ट नहीं हैं, आप ऐसे नहीं हैं कि आपको बात करनी ही नहीं आती, बस आप लोगों के नजरिए को जानने की कोशिश करते हैं।
और फिर आपको धीरे धीरे माहौल में ढलना आ जाएगा। इसके बाद जहां पर आपको लग रहा है कि आप कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहे, वहां पर आपको एक्ट करना चाहिए कि आप कॉन्फिडेंट हैं। मतलब ज़रूरी नहीं है, है कि हर किसी को ये बता रहे हैं कि मैं कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहा हूँ, जबकि आपको इनको ये दिखाना चाहिए कि हाँ मैं तो कॉन्फिडेंट हूँ। तो मतलब यह जो एक्ट करने वाली चीज़ भी होगी जिसमें आप सिर्फ ये दिखा रहे हो कि मैं तो कॉन्फिडेंट हूँ, उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। लेकिन अगर आप एक्ट करते हैं, यानी सिर्फ दिखा रहे हैं कि यार मैं तो कॉन्फिडेंट हूँ, आप स्माइल कर रहे हैं और सामने वाले से अच्छे से बात कर रहे हैं, तो इससे सामने वाले को भी लगता है कि आप कॉन्फिडेंट हैं और यह चीज़ कहीं ना कहीं आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद भी करती है अपने आप को प्रेजेंट करने में, किसी भी जगह पर किसी भी सिचुएशन में कंफर्टेबल फील करने में। और दोस्तों जब आप यह सब चीज़ कर रहे होंगे तो कहीं ना कहीं आपको यह भी पता चलेगा कि यार अभी किस चीज़ पर कमी है, अभी किस चीज़ पर ध्यान देना है, और यह भी पता चलेगा कि अच्छा मेरी यह चीज़ इम्प्रूव हुई है। जो चीज़ पहले थी वह आप नहीं कर रहे हैं, तो उस चीज़ की इम्प्रूवमेंट भी आपको नज़र आएगी। और जहां पर आपको यह नज़र आ रहा हूं कि भाई इस चीज़ की कमी है, तो वहां पर अभी आप ध्यान भी दे सकते हैं, क्योंकि आपने अब खुद को रिव्यू करना भी शुरू कर दिया है। अब आपको समझ में आ गया कि मुझे किस चीज़ पर फोकस करना है, अपनी personality पर ध्यान देना, अपनी कम्युनिकेशन पर ध्यान देना और लोगों के रिव्यू जानना, उनके आसपास रहना और उनकी बातों को सुनना। यह चीज़ आपको ऑटोमेटिकली दिखाएंगे कि आपको किस चीज़ पर इम्प्रूव करना है और आपको पॉजिटिव चेंज नजर आएगा। दोस्तों यह थी कुछ बातें जो आपकी personality को बेहतर बनाने में मदद करेंगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। मैं मिलूंगी आपसे फिर किसी अगली video में, तब तक के लिए धन्यवाद।